हलो दोस्तों नमस्कार मैं आपका दोस्तों मोनु सर्मा फिर सवागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल इंफो भी सर्माज में दोस्तों बहुत बड़ी अपडेट आ रही है कि रिगार्डिंग आज बात करने वाले हैं इस योजना के अंतरगत अगर आप अपने ग्राम प सरकार के अनुदान दिया जाता है आज इसी कि इसको उन्टैंटेट कर सकते हैं कि इनको क्या बाये कर सकतें और चीज आप करने से पहले हैं तो प्लीस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजगा और बैन आइकन को जरूर प्रेस कर दीज़ा कि आगा आपको नोटिकेशन के अमाद हम से तुरन मिल जागा और दोस्त वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्त एक लाइक जरूर कर दिए क्योंक आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं एक नोटिकेशन डाउनलोड करके रखा हूं इसको जूम कर लेते हैं और इसमें आप हम दिखाते हैं साराजी देखें यहां पर में हेडिंग दिया हुए क्रिसी यंद्र बैंक अस्था आपने है तुस्रा है था तो यहां पर क्रिस आत्मा से संबंदन फार्मर इंस्ट्रक्शन ग्रूप जिसको बोलते हैं नौबट राष्ट्यकृत बैंक से संबंद किसान कलब यानि कि फार्मर प्रोडक्ट्स और्गनाजेशन एफ पी ओ एवं स्वयम साहता समू को क्रिसी यंद्र बैंक अस्थापित करने का सुनाड़ यानि कि इन ग्रूप के लोगों को यह बैंक खुल सकते हैं अब यह बैंक जो खुलेगा देखें यहां पर क्रिसी विवाग बिहार सरक्कारद्वारा वीतिये वर्स दोजर इकीस बाइस में सममेशन ऑन एग्रिकल्चर माइक्रो नॉजेशन योजन अंत्रगत क्रिसी कल्य है इस टेंडर के अंदर में टोटल इतना रुपे खर्च किये जाएंगे अब चले नीची आते हैं और यह जो है टेंडर किनकिन जिलों में लागू होगा और किनकिन जिलों में इस बैंको खोला जा सकता है देखें विहार के चैनेद कुल तेर अकांची जिला यानिकि स्थाफना किया जाएगा और उस्थाफना करने का उन परतेक बैंकों में अगर आपका उनका लागत जो होगा दस लाग रुपह होगा जिसमें कि सरकार के तरफ से आपको आठ लाग रुपह का अनुदान लिया जाएगा और नीचे आते हैं और यहां पर देखें ग्राम चैनी दोजार इगारा जन गन्ना के अनुसार एक हजार से अधिक जनसंख्या वाले ग्राम होना है यानि कि आपके एक ग्राम में दोजार जन संख्या जन गन्ना हुआ था उसमें अगर उस ग्राम की जन संख्या एक हजार से अधिक है तो वहां पर आप कर सकते हैं वहां के लिए अपलाई कर सकते हैं राजी की इच्छुग जीविका के समोग ग्राम संगठन कलेक्टर फांडेशन अमर इंट्रक्शन ग्रूप एफ आईजी नौबाड रास्तिय बैंक के संबन्द किसान कलब फार्मर प्रोग्ट और जास्ट औरनाजिशन यानिके एफ पी ओ एवं स्वेम साहता समोग के आवेदन कर सकते हैं तो आवेदन करने के लिए किडिसी विवाग के वेबसाइट यादे के वेबसाइट दिया हुआ www.farmecl.bse.nic.in दिनांग 2821 से 3821 तक ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है यानिकि इनका आवेदन का जो तीथी है वो दो तारिक से श्टार्ट होगा 2821 से और 3121 तक आवेदन किया जा सकता है अब चलिए मैं बात कर ले था आपको कि इसमें आपको बेनिफिट क्या होने वाल हो बेनिफिट यह है कि इसमें आपको ट्रैक्टर से लेकर के साड़ी सुविधा आपको इसके अंदर में आपको गवर्मेंट के तुरुप से मिलने वाली है और उसके क्या कि जिस भी किसानों को जो भी चीज़ों को जड़त होगी वो किसान आप से आएंगे और आपको उन खिराया लेना है तो इससे किसानों को फिस्विदा मिल जाएगी और आपका भी कमाई हो जाएगा तो यहां से इस तरीके से आप फायदा इनका उठा सकते हैं इनका जो ऑनलाइन अप्लिकेशन डेट है जो आपको यह पता है और इनका जो वेबसाइट है जैसे कि मैं वेब सकता है आपको यहां पर आवएदन करने लिए लिंक एक्टिबेट करती है यहां से आण करके आवएदन कर सकते हैं ओमेद करते हैं दोस्त आपको यह हमारे जानकड़ी बहुत अच्छी लगए होगी अगर आपको इस वीडियो के लिए आपको कुछी भी कोश्टन करनी है तो मैं कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके बलते हैं आपको पूरी कोशिस कुरूंगा पूरी जानकड़ी देने के लिए ला कर दो